नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ हरिओम गुप्ता। आज हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो लास्ट ईयर एग्जाम में आए थे, उन्हीं के बेसिस पे और भी हम डिस्कशन करेंगे जो हमारे जितने उनसे क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको सब इस वीडियो में मिलेंगे। तो keep watching this video till end.
सरकारी result is now on YouTube, so जुड़े रहिए मेरे साथ सभी vacancies, admit card, result and interview related information के लिए। डिस्कस करते हैं आज का हमारा पेपर। इस पेपर में RO ARO का पेपर डिस्कस किया गया है जो 2007 का है। टाइम इसमें दो घंटे का है। टोटल मार्क्स 150 हैं और इसमें क्वेश्चन भी 150 हैं जो मैंने इस पूरे वीडियो में कवर किए हैं। सो फ्रेंड्स, इसका पहला पार्ट मैं आपको अवेलेबल करा रहा हूँ, इसका सेकंड पार्ट भी आपको सेम चैनल पे मिल जाएगा और भी पेपर हम डिस्कस करेंगे। सो आइए देखते हैं महत्वपूर्ण अनुदेश, इनको ज़रूर एक बार पढ़ लें। आइए क्वेश्चंस देखते हैं। भारतीय आर्थिक सर्वेक्षण, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया कौन प्रकाशित करता है? तो यह करता है हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री, वित्त मंत्रालय, भारत सरकार। ये हर साल बजट के एक दिन पहले संसद में पेश किया जाता है। इसका सही आंसर है वित्त मंत्रालय और इसको वित्त मंत्री इसका विमोचन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था का क्या तात्पर्य है? मिक्स इकोनॉमी से मतलब होता है फ्रेंड्स, जैसे हम देखते हैं कि हमारे इंडिया में निजी मतलब प्राइवेट और सार्वजनिक मीन्स सरकारी दोनों तरह के सिस्टम है। So right answer is B. विश्व व्यापार संगठन वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहाँ है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। So our right answer is Geneva, Switzerland. Switzerland में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मुख्य कार्य विभिन्न देशों के में व्यापार को प्रोत्साहित करना है। व्यापार संगठन विभिन्न देशों में व्यापार में समन्वयता बनाए रखता है, जिससे इकोनॉमिक बैलेंसी बनी रहती है। तो इसका राइट आंसर है जेनेवा, स्विट्जरलैंड। वह राग जो सुप्रभात में गाया जाता है वह कौन सा है? वह तोड़ी है। तोड़ी राग है जो सुबह में गाया जाता है। दरबारी शाम के समय गाया जाने वाला राग है। आते हैं अगले क्वेश्चन में, इंद्राणी रहमान का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य कला से? Friends, Indrani Mukherjee classical dancer हैं जो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं। दक्षिण भारत की एक क्लासिकल डांसर हैं। इनको फॉरेन में भी बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं। तो इसका सही आंसर है भरतनाट्यम। भारत में कर्मचारियों की महंगाई भत्ते का निर्धारण करता है? इसका सही आंसर है उपभोक्ता कीमत सूचकांक। यह एक सूचकांक है, यह बताता है कि बाजार में वस्तुओं की कीमत और महंगाई के बीच संबंध को रिप्रेजेंट करता है। सो इसका राइट आंसर इज उपभोक्ता कीमत सूचकांक। इसके आधार पर ही सरकार निर्णय लेती है कि किसी कर्मचारी का वेतनमान बढ़ाना है अथवा नहीं। भारत में शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? यह डॉक्टर राधापल्ली सर्वकृष्णन जो हमारे पहले उपराष्ट्रपति थे, उनके जन्मदिन पर ही शिक्षक दिवस मनाया जाता है। सो हमारा इसका राइट आंसर है पाँच सितंबर, जिसको हम टीचर्स डे के रूप में भी मनाते हैं। सो ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन भी है इस पेपर में। फ्रेंड्स, मैं आपसे कहूँगा कि आप एटलीस्ट पूरा पेपर अटेम्प्ट करें, क्योंकि इसमें 50% क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत ही ज़्यादा आसान हैं। सो इस क्वेश्चन पेपर में आपको स्पीड मेंटेन रखनी है ताकि आप अपना पूरा पेपर अटेम्प्ट कर सकें। कई बार क्या होता है कि लास्ट तक अटेम्प्ट नहीं हो पाता है। 10 दिसंबर को मनाया जाने वाला है मानव अधिकार दिवस, ह्यूमन राइट डेज। ये 10 दिसंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। यह लोगों को अपने मानव अधिकारों के बारे में, ह्यूमन राइट्स के बारे में जागृत कर आते हैं। अगले क्वेश्चन पर, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? ये थे रविन्द्रनाथ टैगोर। इनको अपनी पुस्तक गीतांजलि के लिए प्रथम नोबेल पुरस्कार मिला था। इसके अलावा देख लेते हैं सी वी रमन, फिजिक्स में इनको मिला था 1930 में। हरगोविंद खुराना बहुत ही प्रसिद्ध वैज्ञानिक थे, इन्हें अपने हृदय शोध के लिए नोबेल अवार्ड मिला था। अमर्त्य सेन, अमर्त्य सेन को इकोनॉमिक्स में मिला है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है मदुरई। मदुरई में मीनाक्षी मंदिर स्थित है। ये बहुत ही दक्षिण भारत का फेमस मंदिर है। प्रथम भारत रत्न पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? यह पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन में दिया गया और यह एक साथ तीन लोगों को दिया गया। भारत रत्न से संबंधित और भी प्रश्न हम देख लेते हैं। वर्तमान में किसे भारत रत्न पुरस्कार दिया गया? तो यह है अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को दिया गया। प्रथम बार जब दिया गया तीन लोगों को दिया गया था। इसमें हमारे उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, प्रथम गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी और इसके बाद वेंकट रमन, जो 1930 में फिजिक्स में रमन इफेक्ट के लिए नोबेल अवार्ड विनर थे। इन तीनों लोगों को उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से विभूषित किया गया। So our right answer is 1954। Devi Dhura मेला कहाँ लगता है? देवी धुरा मेला पिथौरागढ़ जनपद में लगता है, उत्तराखंड में मनाया जाने वाला रक्षाबंधन के पर्व पर यह त्यौहार मनाया जाता है और यह मेला बहुत ही फेमस मेला है। यह हमारे भारत के बड़े मेलाओं में से एक है। तो देवी धुरा मेला बहुत ही इम्पोर्टेंट है। गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? गीत गोविंद जयदेव की रचना है। यह बहुत ही फेमस पुस्तक है। तो इसका राइट आंसर है जयदेव। भारत भारती के लेखक कौन है? भारत भारती पुस्तक राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त के द्वारा लिखी गई है, जिसमें उनकी रचनाओं का संग्रहण किया गया है। सो हमारा राइट आंसर है राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त भारत भारती के लिए। निम्नलिखित में से नगरों को गुलाबी नगरी कहते हैं। Pink city of India is called Jaipur. Puri में रथ यात्रा किसके सम्मान में निकाली जाती है? रथ यात्रा प्रतिवर्ष भगवान जगन्नाथ के सम्मान में निकाली जाती है। भगवान जगन्नाथ जिनका मंदिर पुरी उड़ीसा में स्थित है, उनके लिए रथ यात्रा निकाली जाती है। So our right answer is भगवान जगन्नाथ। भूदान आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई? भूदान आंदोलन फ्रेंड्स बेसिकली लैंड रिफॉर्म था, जिसमें जो बड़े भूमिपति थे उन्होंने अपनी भूमि दान की थी। इसकी शुरुआत आंध्र प्रदेश से हुई थी, लेकिन इसके लिए एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, अगर ये वर्तमान में आता है तो इसका सही आंसर तेलंगाना होगा, क्योंकि जिस स्थान से इसकी शुरुआत हुई थी वो तेलंगाना में है और क्वेश्चन जब आया था उस समय तेलंगाना नहीं बना था, तब उस क्वेश्चन के अनुसार आंसर था आंध्र प्रदेश, लेकिन आज के समय से इसका आंसर होगा तेलंगाना। सो भूदान आंदोलन की शुरुआत तेलंगाना से हुई थी। पंडित भीमसेन जोशी किससे संबंधित हैं? यह संगीत से संबंधित है। ये बहुत ही बड़े म्यूजिशियन थे और इनका संबंध संगीत से है। लज्जा पुस्तक के लिए तस्लीमा नसरीन, तस्लीमा नसरीन अपनी लज्जा पुस्तक के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस हुई थी। सो ये इनका राइट आंसर है तस्लीमा नसरीन। निम्नलिखित में से के से केप कैमोरिन, केप से मतलब होता है छोर, किसी स्थान का अंत, तो इसका राइट आंसर है कन्याकुमारी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक कोयले का भंडार कहाँ है? Maximum storage of coal is in Jharkhand. Jharkhand में सबसे ज़्यादा कोल प्रचुर मात्रा में इसके भंडारण है। लेकिन क्वेश्चन अगर आता है सबसे ज़्यादा कोयले का उत्पादन कहाँ होता है, तो वह होता है छत्तीसगढ़ में। प्रथम दास कैपिटल कार्ल मार्क्स की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है। इन्हों, इसमें इन्होंने समाजवाद के सिद्धांत को समझाया है। So our right answer is Karl Marx. Karl Marx की रचना है दास कैपिटल। दास कैपिटल का प्रभाव से ही लेनिन ने रूस में रूसी क्रांति को जन्म दिया था। वैलेंटाइन डे प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 14 फरवरी को सेंट वैलेंटाइन की याद में प्रेम को बढ़ाने के लिए 14 फरवरी को सेंट वैलेंटाइन की याद में वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। भारत में ऑपरेशन विजय किसके विरुद्ध चलाया गया? यह पाकिस्तान के विरुद्ध चलाया गया। यह कारगिल युद्ध के दौरान पाकिस्तानी सेना से निपटने के लिए ऑपरेशन विजय चलाया गया, जो बहुत ही फेमस ऑपरेशन था और जिसमें भारतीय सेना विजयी हुई थी। So right answer is Pakistan. Padmashri किस अभिनेत्री को पहली बार दिया गया? इसका सही आंसर है नरगिस दत्त। नरगिस दत्त संजय दत्त की माँ है, जिसको पद्मश्री पहली बार भारतीय महिला को मिला था। नेपाल गणतंत्र के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? ये है श्री कोइराला। कोइराला में पहली बार जब चुनाव हुए उसके तत्पश्चात गणतंत्र के प्रथम प्रधानमंत्री श्री कोइराला बने। चीनी संसद को किस नाम से जाना जाता है? चाइनीज पार्लियामेंट को किस नाम से जाना जाता है? यह जाना जाता है National People Congress. National People Congress, जिस तरह से हमारी संसद का नाम संसद है, उसी तरह से वहाँ की संसद का नाम नेशनल पीपल कांग्रेस है। झारखंड राज्य की राजधानी रांची। निम्नलिखित में से South Asian Regional Cooperation SAARC देशों का सदस्य नहीं है। सार्क देशों हमारा बहुत ही शॉर्ट ट्रिक है, अगर आपने मेरी शॉर्ट ट्रिक की वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ ये लिंक है, आप उस पर देख लीजिए। राइट आंसर है एम बी बी एस पानी। M for Maldives, B for Bhutan, again B for Bangladesh, S for Sri Lanka, P for Pakistan, A for Afghanistan and I for India. इसमें थाईलैंड नहीं है, so our right answer is Thailand. इसमें हमारे सात देशों का सार्क नेशन है और इसका राइट आंसर है Thailand, because Thailand is not a member of SAARC nations. SAARC nation actually दक्षिण एशिया में सहयोग की भावना बढ़ाने के लिए संगठन बनाया गया था। सो ये रीजनल कॉपरेशन संगठन है। और आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार भारत के अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन को दिया गया है, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। निम्नलिखित में से किसे ब्रिटिश प्रधानमंत्री का आवास किस नाम से जाना जाता है? ब्रिटिश प्रधानमंत्री के आवास को टेन डाउन स्ट्रीट के नाम से जाना जाता है। टेन डाउन स्ट्रीट वहाँ की सड़क है, जिस तरह से भार-, भारत में लोक कल्याण मार्ग के नाम से जाने जाने लगा है प्रधानमंत्री आवास को। से, सेवन आर सी आर जिसको पहला पुराना नाम था, आर्यभट्ट थे, आर्यभट्ट थे भारतीय गणित, गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री। इन्होंने ही सबसे पहले जीरो की खोज की और पाई का मान सब सबसे पहले भारत में इन्होंने ही काउंट करके दिया। सो हमारा इसका राइट आंसर है भारतीय गणितज्ञ एवं खगोल शास्त्री। भोपाल गैस त्रासदी मेथिल आइसोसाइनाइड मिक गैस की घटना कब हुई थी? ये एक जहरीली गैस की रिसाव हुआ था जिससे कई लोगों, कई सौ लोगों की मृत्यु हो गई थी। यह हुआ था भोपाल में और इसका सही आंसर है तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी। मित्रों, तीन और चार दिसंबर के बीच में लगभग दो हज़ार से अधिक लोगों की जान इसमें गई थी। भारत के प्रथम एवं अंतिम गवर्नर जनरल थे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल राजगोपालाचारी थे, जो भारतीय गवर्नर जनरल थे। इन्हें उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से विभूषित किया गया। इसके बाद गवर्नर जनरल का पद भारत में समाप्त कर दिया गया। किस महाद्वीप की जनसंख्या घनत्व अधिकतम है? तो इसका राइट आंसर है एशिया। संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? इसका आंसर है George Washington. Alipore central jail कहाँ स्थित है? यह स्थित है कोलकाता में। स्वराज पार्टी का गठन किसने किया? स्वराज पार्टी का गठन मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, इन दोनों ने मिलकर 1930 में स्वराज पार्टी का गठन किया था। इन्होंने ही सबसे पहले 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का प्रस्ताव भी लाए थे। So our right answer is C R Das और Pandit Jawaharlal, sorry Motilal Nehru. Central legislative assembly का प्रथम स्पीकर कौन था? सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली उस तरह थी जिस तरह से आज वर्तमान में हमारी लोकसभा है। यह 1919 के मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में आई थी। इसका सही आंसर है विट्ठल भाई जे पटेल।
ये प्रथम स्पीकर चयनित हुए थे। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम ब्रिटिश संसद में कब पारित किया गया? मित्रों, हमें पता है कि भारत स्वतंत्रता 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली है, जिसका प्रस्ताव ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक महीने पहले जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित हुआ था। So our right answer is July 1947 और इसको लेके आए थे लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन ही अंतिम अंग्रेजी गवर्नर थे जो वायसराय थे, जिन्होंने भारत को स्वतंत्रता प्रदान की। और 14 अगस्त को पाकिस्तान नामक नया देश बना, तो पाकिस्तान का सृजन होने का देश दिन है 14 अगस्त और भारत का स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है। Landmark in Indian constitution national development पुस्तक के लेखक कौन है? ये हैं गुरुमुख निहाल सिंह। ये हैं पूर्व मुख्यमंत्री दिल्ली के और पहले गवर्नर भी रह चुके हैं राजस्थान के। कांग्रेस प्रेसिडेंशियल के संपादक कौन थे? इसका राइट आंसर है G A Natesan. G A Natesan Congress presidential addresses के संपादक थे। तो फ्रेंड, अभी तक के डिस्कशन में हमने देखा कि कुछ क्वेश्चन तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हैं जिन्हें अपने बेसिक नॉलेज से किया जा सकता है, परंतु कुछ क्वेश्चन के लिए आपको स्पेशल स्टडीज़ करनी पड़ेगी, जिसके लिए मैं आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा। आपको सेम वीडियो के लिंक में नोट्स मिल जाएंगे जिन्हें आप पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं, उनकी लिंक नीचे है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? मोर। भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ। जिन क्वेश्चनों की हम बात कर रहे थे बहुत ही सिंपल हैं, आप ये देख सकते हैं। बिहू किस देश का, किस प्रदेश का लोक नृत्य है? यह असम का है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष वर्ल्ड पॉपुलेशन को एनालाइज करने के लिए राइट आंसर है 11 जुलाई।
सो फ्रेंड्स इसका
11 जुलाई को प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। सो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बराक ओबामा अमेरिका के राष्ट्रपति चुने गए, ये थे चवालीसवें राष्ट्रपति। वर्तमान में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि डोनाल्ड ट्रंप कौन से भी राष्ट्रपति हैं, तो ये हैं 45 में। इसके अलावा एक क्वेश्चन और भी बन सकता है कि बराक ओबामा कितने वर्ष राष्ट्रपति पद पर रहे, तो ये रहे 8 साल। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2007 में किसे दिया गया? 2007 में अवार्ड एम एस धोनी को दिया गया था। महेंद्र सिंह धोनी वाज राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार।
बाय राज।
योग के आविष्कारक कौन थे? जिसने सबसे पहले योग संहिता नामक पुस्तक लिखी वो थे Patanjali. So right answer is Patanjali. Bharat के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? यह है कर्नाटक। कर्नाटक में सिलिकॉन वैली है, बेंगलोर। लोहे की कमी से कौन सा फ्रेंड्स, आयरन की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। एनीमिया रोग मतलब खून की कमी। सो लोहे की कमी से होने वाली बीमारी एनीमिया। आंखों के लेंस अपारदर्शी होता है मोतियाबिंद में। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम दिया? Universal gravitation law was given by Newton, जिसमें बताया था एफ बराबर G M one M two upon R square.
पर्या विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है पाँच जून को। प्रतिवर्ष पाँच जून को वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे मनाया जाता है। भारत की सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो यह है दिल्ली। निम्नलिखित में से किस फल में लोह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? यह पाया जाता है जामुन में। जामुन जो सबसे ज़्यादा प्रचुर मात्रा में लोह इसमें होता है। कुनैन कुनैन जो मलेरिया के लिए एक दवा है, वो बनाई जाती है पेड़ की छाल से। विटामिन सी सबसे ज़्यादा होता है संतरा में, खट्टे फलों में। भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक किसे माना जाता है? ये माना जाता है होमी जे भाभा, जहांगीर भाभा, जिनके नाम पर भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर बनाया गया है। भाप के इंजन का आविष्कारक कौन थे? जेम्स वॉट। जेम्स वॉट ने सबसे पहले स्टीम इंजन का आविष्कार किया था। भारत में चावल शोध संस्थान कहाँ पर है? यह है कटक में। ये भी हमारी फनी ट्रिक में था। दूध का दही में परिवर्तित करना कहलाता है बैक्टीरिया से, लैक्टोबैसिलस करता है इसको। एड्स का क्या कारण है? एड्स होता है एचआईवी नामक वायरस से। एचआईवी का पूरा नाम है human efficiency virus. Virus means विषाणु। विषाणु के कारण ये रोग होता है। यह रोग लाइलाज रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, रतौंधी किसकी कमी के कारण होता है? रतौंधी आंख का होने वाला रोग है जिसमें आई साइट वीक हो जाती है। इसका सही आंसर है विटामिन ए। विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी रोग होता है। वायुयानों के टायरों में कौन सी हवा भरी जाती है? नाइट्रोजन। सिलिकोसिस एक किससे संबंधित बीमारी है? यह है फेफड़ों से संबंधित बीमारी। यह बीमारी फेफड़ों में होती है, बहुत ही संक्रामक बीमारी है। पोलियो का कारण क्या है? विषाणु। पोलियो विषाणु से होता है। विटामिन सी कच्चे एवं ताजे फलों में होता है। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस, computer literacy day every year 2 दिसंबर को मनाया जाता है। यह कंप्यूटर से रिलेटेड इंफॉर्मेशंस के लिए होता है, जो कंप्यूटर की नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए होता है। So our right answer is 2 December. Digital किस सिद्धांत पर काम करता है? डिजिटल कंप्यूटर लॉजिक गेट्स पर काम करता है। माउस, माउस इनपुट डिवाइस है। यूएसबी का full form universal serial bus. Friends, they question are very easy but some question are difficult. So difficult question को टैकल कैसे करना है वो मैं आपको पूरी तरह से गाइड करूंगा। प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक सी वी रमन को नोबेल पुरस्कार दिया 1930 में रमन इफेक्ट के लिए। कंप्यूटर के पिता चार्ल्स बबेज। रा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन नहीं थे? तो इसका आंसर है बाल गंगाधर तिलक कभी रा-, अध्यक्ष नहीं रहे। वर्तमान अध्यक्ष राहुल गांधी हैं। बदरुद्दीन तैयब जी, गोखले, सुभाष चंद्र बोस, यह सभी अध्यक्ष रह चुके हैं। हरिजन के पर-, प्रारंभकर्ता, एक्चुअली हरिजन शब्द ही गांधी जी ने दिया था, तो इसके प्रारंभकर्ता गांधी जी थे। लाल कुर्ती सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान ने दिया था। नेहरू रिपोर्ट बनाई थी मोतीलाल नेहरू ने, जो सबसे पहले एक संविधान का खाका तैयार करने की कोशिश थी, जिसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से कहा गया। यह मोतीलाल नेहरू ने दिया था, जो जवाहरलाल नेहरू के पिता थे।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष हमारे इंडियन नेशनल कांग्रेस के थे Badruddin Tyabji. Badruddin Tyabji was elected was the first president of Indian National Congress. 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ पर हुई? यह हुई थी ढाका, जो वर्तमान में बांग्लादेश में है। उस समय भारत का हिस्सा हुआ करता था। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन थे? प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे जीबी मावलंकर। जीबी मावलंकर को पहली लोकसभा में अध्यक्ष बनाया गया था। वर्तमान है सुमित्रा महाजन। सुमित्रा महाजन वर्तमान लोकसभा स्पीकर हैं। हरिजन सेवक संघ को गठित किया था महात्मा गांधी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने मिलकर। तो इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से कौन पत्रिका मौलाना अबुल कलाम आजाद द्वारा निकाली गई थी? इसका राइट आंसर है अल हिलाल। अल हिलाल नामक पत्रिका निकाली गई थी। पहला, भारत में किसने अंग्रेजी हुकूमत स्टैब्लिश की? तो एक ही वारेन हेस्टिंग्स ने। पंजाब केसरी की उपाधि किसे दी गई? यह दी गई थी लाला लाजपत राय को। डॉक्टर अंबेडकर और गांधी जी के मध्य एक समझौता हुआ था, इसे पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं। पूना पैक्ट में ही डॉक्टर अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच समझौता हुआ था, जो सेपरेट इलेक्टोरल की बात हो रही थी उसको उन्होंने समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यार्थ प्रकाश किसकी पुस्तक है? यह है आर्य समाज की। इसको स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखा था। So our right answer is Arya Samaj. निम्नलिखित में से किस प्रथा की शुरुआत राजपूतों के समय हुई? यह हुई थी जौहर प्रथा। जौहर प्रथा के पीछे एक अभी मूवी आई थी पद्मावती, जिससे आप समझ सकते हैं तुलसीदास, राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद। इसमें आंसर है हमारा ऑप्शन बी, स्वामी विवेकानंद सबसे बाद में थे। आप तो आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। कौन सा सबसे प्राचीन वेद है? ऋग्वेद। ऋग्वेद जिसमें 1028 ऋचाओं की रचना है। महात्मा गांधी द पायनियर नामक पत्रिका नहीं निकाली, बाकी ये सभी सही हैं। शारदा एक्ट था बाल विवाह से संबंधित। कौन सा सब बाल विवाह नामक कुप्रथा को रोकने के लिए शारदा एक्ट लाया गया था, जिसमें ये प्रोहिबिटेड किया गया है कि बाल विवाह इलीगल है। प्रथम अणुबम का विस्फोट हिरोशिमा शहर पर 6 अगस्त को किया गया। यह कौन सा बम था? ये था लिटिल बॉय। लिटिल बॉय नामक बम। इसके बाद फैट मैन 9 तारीख को गिराया गया था। प्लासी का युद्ध सत्रह में लड़ा गया, बक्सर का युद्ध सत्रह में। तो इसका राइट आंसर है सत्रह भारत के प्रथम संविधान के प्रथम संशोधन 1951 में था। तो फ्रेंड, ये थे हमारे फर्स्ट 100 question. So friends, R O A R O railway से संबंधित सभी जानकारी आपको यूट्यूब पर प्राप्त करने के लिए सरकारी रिजल्ट की इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. R O A R O के पिछले साल के पेपर, सिलेबस, कट ऑफ के लिए अपनी ईमेल आईडी कमेंट्स करें।